गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरी इस वीडियो को देखते ही आप समझ जाएँगे कि आज मैं फिर एक नए सफ़र की तैयारी कर रहा हूँ। सुबह के 5:15 हुए हैं और मैं निकल पड़ा हूँ आज मसूरी के लिए। और मैंने रूट लिया है वही पुराना वाला रूट, मेरठ खतौली होते हुए, हरिद्वार होते हुए मसूरी का रूट। वैसे तो गूगल हमें एक नया रूट भी दिखा रहा था जो इस रूट से 35 किलोमीटर शॉर्ट था और आधा घंटा पहले ही पहुंचा देता है। और वो रूट है पानीपत से पहले कैराना होते हुए दिल्ली से समालखा, समालखा से शामली, कैराना होते हुए और मुजफ्फरनगर, फिर देहरादून, फिर मसूरी। लेकिन उस रूट के बारे में मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं थी, तो इसलिए मैंने पुराने रूट को ही चूज़ किया। अर्ली मॉर्निंग निकलने का ये फ़ायदा है कि आप मेरठ बाईपास का जो जाम है उससे बच जाते हैं। कहने को तो मेरठ बाईपास है, लेकिन वहाँ पर सभी तरह के व्हीकल, छोटी बड़ी गाड़ियाँ, इवन लोग रॉन्ग साइड भी आ रहे होते हैं, जिसकी वजह से जाम बड़ा लग जाता है। और आप ये देख रहे हैं इस रोड पर कुछ अच्छे रेस्टोरेंट भी हैं जो खतौली के अंदर पड़ते हैं, हल्दीराम, बीकानेर वाला, केएफसी। ये भी एक अच्छा पॉइंट है, मूलचंद रिजॉर्ट। लेकिन मेरा ख्याल है सुबह सात बजे के करीब ये अभी ओपन नहीं होगा।
और अब हम हरिद्वार पहुँच चुके हैं। हरिद्वार मैं सुबह साढ़े आठ बजे पहुँच गया था, यानी कि लगभग तीन घंटे लगे मुझे हरिद्वार पहुँचने में। थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन वर्क यहाँ पर भी चल रहा है। बाकी दिल्ली से हरिद्वार का रोड बिल्कुल साफ है। अब आप देख रहे हैं ये हर की पैड़ी। यहाँ से गुजरते हुए इसे मिस नहीं करता मैं, तो इसलिए आपके लिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। रास्ते में हम एक मुरथल का ढाबा है, वहाँ ब्रेकफास्ट के लिए रुके, क्योंकि लगभग दिल्ली से चले हुए साढ़े तीन घंटे हो चुके थे मुझे। ये डोईवाला के पास पड़ता है रेस्टोरेंट। जब हम हरिद्वार से देहरादून की तरफ जाते हैं तो ऋषिकेश से पहले लेफ्ट कट डोईवाला की तरफ लेते हैं हम। यहाँ से देहरादून पंद्रह किलोमीटर रह जाता है बस। रेस्टोरेंट ठीक है, खाना अच्छा है। हालांकि हमने सिर्फ ब्रेकफास्ट में पराठे ही ट्राई किए, लेकिन वो ठीक थे। ये नाम है ढाबा नाइन्टीज़। एक बात मैं आपको और बताना चाह रहा था कि उत्तराखंड में पेट्रोल डीजल दिल्ली से सस्ता है, तो अगर आप चाहें तो यहाँ से अपनी गाड़ी में डीजल पेट्रोल ले सकते हैं। और यहाँ अभी हम जो सहस्त्रधारा रोड से गुजर रहे हैं, इसका ये फ़ायदा है कि हमें राजपुर रोड की जाम से काफ़ी हद तक बचा लेता है। और इस रोड पे ग्रीनरी भी बहुत है। थोड़ा चढ़ाई ज़रूर कठिन है, कई बैंड्स बड़े शार्प हैं।
लेकिन इस रोड पर चलते हुए आपको सफ़र का आनंद आएगा। यहीं पर देहरादून का हेलीपैड भी बना हुआ है। और आगे चल के ये रोड मेन मसूरी रोड को कनेक्ट हो जाती है। वैसे तो दिल्ली से मसूरी की रोड बिल्कुल साफ़ है, लेकिन बीच में एक छोटा सा पैच हार्डली हंड्रेड मीटर का लैंडस्लाइड की वजह से आता है और उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। रोड बिल्कुल साफ़ है और वहाँ पे वर्क चल रहा है। बरसात के बाद पहाड़ों का नज़ारा कुछ बदल जाता है, पेड़ों की ग्रीनरी आपको काफ़ी अच्छी लगेगी, मौसम ठंडा रहता है और हल्के हल्के बादल भी आपको नज़र आएंगे मसूरी मसूरी में। इस सफ़र में मैं आपको मसूरी के एक होटल का review दे रहा हूँ। इस होटल का नाम है The Solitare resort और ये लॉरेंस ग्रुप का होटल है। ये होटल एक्चुअल में पिक्चर पैलेस की तरफ पड़ता है। पिक्चर पैलेस से हार्डली 200 मीटर पहले ये होटल पड़ता है, ऑन रोड है ये, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। इस होटल की मेन खासियत है कि इनके पास car parking, even bus parking भी है। अच्छा स्पेस है, रूम स्पेशियस है और अभी मैं आपको रूम का टूर भी कराऊंगा। अब हम ऑलमोस्ट मसूरी के अपने डेस्टिनेशन की तरफ पहुंच ही गए हैं। ये है वो होटल और इसकी एंट्रेंस। गेट काफ़ी बड़ा है इनका। ये ऊपर इनकी parking है और नीचे होटल है, रिसेप्शन।
मैंने ब्रेक इसलिए ली कि मैं सोच रहा था कि मैं पहले सामान उतारूं नीचे रिसेप्शन पर या गाड़ी सीधा parking में लगाऊँ। फिर मैंने सोचा कि नहीं, पहले सामान उतार लेता हूँ, अपने रूम पे चलता हूँ और गाड़ी जो है वो खुद ही पार्क कर देंगे। अब मैं आपको अपने रूम का टूर भी कराता हूँ। मेरा ये रूम डीलक्स प्रीमियम रूम है, जो कि अटैच बालकनी के साथ है। ये रूम का बाथरूम। बाथरूम में आप देख सकते हैं कि एक शेविंग मिरर भी है, जो कि अच्छी बात है। रूम में टीवी, एसी और फैन भी है। और टी कॉफ़ी के पाउच भी हैं। दो वाटर बॉटल ये देते हैं। और ऑन डिमांड मैंने इनसे रिक्वेस्ट की थी तो इन्होंने मुझे काफ़ी सारे टी और कॉफ़ी के पाउच भी दे दिए थे एक्स्ट्रा। रूम स्पेशियस है और इस रूम से आप देखिए बालकनी से आपको माउंटेन व्यू भी दिखता है और दून वैली व्यू भी दिखता है। तो इस वजह से मैंने इस होटल को चूज़ किया। बाकी आपकी क्या राय है आप बताएँ। और इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।